नमस्कार, मैं हूं आलोक चौहान और आप देख रहे हैं खबर टुडे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि IMF, जिसकी मुख्य अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ ने मोदी सरकार के विवादित कृषि कानूनों की तारीफ की है। गीता गोपीनाथ के मुताबिक केंद्र सरकार की ओर से लाए गए कृषि कानूनों में किसानों की आय बढ़ाने की क्षमता है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि कमजोर किसानों को सामाजिक सुरक्षा देने की जरूरत है। वाशिंगटन स्थित इस वैश्विक वित्तीय संस्थान से जुड़ी गीता गोपीनाथ ने कहा है कि भारत में ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां सुधार की जरूरत है और कृषि क्षेत्र उनमें से एक है। अब सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आखिर ये गीता गोपीनाथ हैं कौन। अक्टूबर 2018 में गीता को IMF का प्रमुख अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया था। भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल स्टडीज़ ऑफ इकोनॉमिक्स में प्रोफेसर रह चुकी हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट के अनुसार IMF के साथ काम करने के लिए उन्होंने अध्यापन कार्य से फिलहाल छुट्टी ली हुई है। गीता ने इंटरनेशनल फाइनेंस और मैक्रो इकोनॉमिक्स में रिसर्च की है। IMF में इस पद पर पहुंचने वाली गीता दूसरी भारतीय हैं। उनसे पहले भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर Raghu Ram Rajan भी IMF में प्रमुख अर्थशास्त्री रह चुके हैं। साल 2017 में केरल सरकार ने गीता को राज्य का वित्तीय सलाहकार भी नियुक्त किया था। गीता का जन्म केरल में ही हुआ था। उन्होंने ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से अर्थशास्त्र में ही मास्टर डिग्री लेने के बाद साल उन्नीस सौ चौरानवे में आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका का रुख कर लिया। बता दें कि गीता गोपीनाथ विश्व के कई बड़े विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर और कई बड़े पदों पर भी अपनी सेवाएं दे चुकी हैं। साथ ही व्यापार और निवेश, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संकट, मुद्रा नीतियों, कर्ज और उभरते बाजार की समस्याओं पर लगभग 40 रिसर्च लेख भी लिखे हैं। बता दें कि भारत सरकार ने साल 2020 के सितंबर महीने में कृषि क्षेत्र से संबंधित तीन नए कृषि कानूनों को लागू किया था और इन्हें कृषि क्षेत्र में बड़े सुधारों के रूप में पेश किया गया, लेकिन किसान इन कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। कई राज्यों के किसान इनके खिलाफ प्रदर्शनों में शामिल हुए हैं। वो चाहते हैं कि तीनों कृषि कानून वापस लिए जाएं। किसानों और केंद्र सरकार के बीच बातचीत का भी अब तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है और अब गणतंत्र दिवस पर हुई हिंसा के बाद स्थिति ने एक नया मोड़ ले लिया है। ऐसे में गीता गोपीनाथ अपने ताज़ा बयानों की वजह से सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बनी हुई हैं। मोदी सरकार के आगामी बजट को लेकर पूछे गए एक सवाल पर गीता गोपीनाथ ने यह भी कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए 2025 से पहले कोविड 19 से पहले की स्थिति में पहुंच पाना मुश्किल होगा और भारत की आर्थिक वृद्धि कई क्षेत्रों में किए जाने वाले सुधारों पर निर्भर करेगी। तो दोस्तों, गीता गोपीनाथ के इन बयानों पर आपकी क्या राय है, हमें जरूर लिखें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।